हेलो एवरीवन, आप सभी को आपके अपने इस चैनल Ratri kaksha में मोस्ट वेलकम है। आज हम लोग class-9th का chemistry का पहला चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, Matter in Our Surrounding. तो इस वीडियो में हम लोग इसका Introduction देखेंगे। इस चैप्टर का क्या देखेंगे, Introduction देखेंगे कि कौन-कौन सा टॉपिक इसमें हम लोग को पढ़ना है। तो इसमें से सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि क्या है, chemistry का पहला चैप्टर है। तो पहले हम लोग ये सीखेंगे chemistry क्या होता है। तो व्हाट इज chemistry, तो पहले हम लोग क्या देखेंगे, chemistry क्या होता है। उसके बाद हम लोग चैप्टर के अंदर जाएंगे। तो चैप्टर के अंदर जाएंगे तो सबसे पहला चीज़ है, चैप्टर का नाम क्या है, तो मैटर। तो पहले हम लोग यही पढ़ना होगा कि मैटर होता क्या है। तो पहले हम लोग मैटर पढ़ेंगे, उसका क्या डेफिनेशन है, व्हाट इज मैटर, उसका डेफिनेशन क्या है वो देखेंगे मैटर का। फिर सेकंड टॉपिक है पार्टिकल्स नेचर ऑफ मैटर, ठीक है ना, जो मैटर है किस चीज़ से मिलके बना हुआ है। सेकंड पॉइंट में हम लोग ये डील करेंगे कि मैटर है वो किस चीज़ से मिलके बना हुआ है, और जो वो जिस चीज़ से भी मिलके बना हुआ है वो कितना छोटा या कितना बड़ा है। चौथा पॉइंट है उसमें हम लोग देखेंगे मैटर का क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक है। पांचवा है इसका क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो बेसिकली जो हम लोग को पढ़ना है इसका फिजिकल क्लासिफिकेशन पढ़ना है। मैटर को दो तरह से क्लासीफाई किया जाता है, एक फिजिकली क्लासीफाई किया जाता है और एक केमिकल क्लासिफिकेशन किया जाता है। फिजिकल क्लासिफिकेशन में आता है सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, और केमिकल क्लासिफिकेशन में आता है element, compound and mixture. Element, compound और मिक्सचर के बारे में अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। इस चैप्टर में हम लोग का जो मैटर का फिजिकल क्लासिफिकेशन है solid, liquid and gas, gas, यही तीनों स्टेट को हम लोग को पढ़ना है। इसका प्रॉपर्टी देखेंगे, सॉलिड, लिक्विड और गैस का क्या-क्या प्रॉपर्टी होता है अगला पॉइंट में पढ़ लेंगे। फिर एक छोटा सा टॉपिक है जिसका क्या नाम है, स्केल। स्केल के बारे में भी हम लोग कुछ जानेंगे, स्केल क्या होता है, कितने तरह का स्केल होता है। फिर आठवां पॉइंट है क्या है, तो effect of change of temperature and pressure. क्या क्या मैटर के ऊपर क्या क्या इफेक्ट होता है टेम्परेचर और प्रेशर का चेंज होने पे। जब हम लोग टेम्परेचर और प्रेशर को चेंज करते हैं तो मैटर पे क्या-क्या चेंज होता है, ये हम लोग आठवां पॉइंट में कवर अप करेंगे। और जो लास्ट पॉइंट है, सबसे चैप्टर का जहाँ चैप्टर खत्म होता है लास्ट पॉइंट, वो क्या है, फैक्टर अफेक्टिंग एवापोरेशन। एवापोरेशन को कौन-कौन सा फैक्टर अफेक्ट करता है, ये हम लोग लास्ट पॉइंट में कवर अप करें। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले टॉपिक पे, जो क्या है वो chemistry. chemistry को कैसे डिफाइन करते हैं, तो पहले आते हैं chemistry.